प्यारे साथियों, आप सभी का स्वागत करता हूं अपने MRS Study परिवार में। तो डियर, आज की इस वीडियो में मैं यहां पे बात करने वाला हूं Bihar combined entrance competitive examination board BCECE BOARD के द्वारा जारी की गई एक नई नोट बहाली के बारे में बात करेंगे। ये बहाली किस पोस्ट के लिए होने वाली है, तो सीनियर रेजिडेंट और ट्यूटर पोस्ट के लिए आपका जो है निकाला गया है। इसका Form जो है कब से भरा जाएगा और Form भरने के लिए क्या एलिजिबिलिटी रखी गई है, ये तमाम चीज़ें हम लोग जो है यहाँ पे चर्चा करेंगे। यहाँ पे प्रोपेक्टस दिया गया है, इस प्रोपेक्टस को आप डाउनलोड करके देख सकते हो। ओके, ये आपका जो है वेबसाइट का pdf जो दिया गया था प्रोपेक्टस, वो है आपका सीनियर रेजिडेंट और ट्यूटर पोस्ट के लिए टेन्योर थ्री वर्ष पर जो है नियुक्ति हेतु पैनल निर्माण वर्ष 2024 का यहाँ पे दिया गया है। जो ऑनलाइन आवेदन भरने की जो अंतिम तिथि है 6 April रखा गया है। रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट अगर बात किया जाए, ये जो रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट है फॉर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, जितने भी यहाँ पे डॉक्यूमेंट बताए गए हैं सारे के सारे डॉक्यूमेंट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम में लगेंगे, है ना। आपको कुछ वैसे भी डॉक्यूमेंट्स होंगे जो Form भरते टाइम लगेगा, लेकिन ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको काउंसलिंग यानी जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशंस होंगे उस टाइम आपके लगेंगे। यहाँ पे बात किया जाए शैक्षणिक योग्यता की, तो शैक्षणिक योग्यता जो है सीनियर रेजिडेंट या ट्यूटर के 40% पद बिहार राज्य स्वास्थ्य सेवा संवर्ग के सदस्यों से भरा जाएगा और 40% पद राज्य के चिकित्सा महाविद्यालय से स्नातकोत्तर डिग्री पाठ्यक्रम रेजिडेंसी स्कीम के अंतर्गत पूरा किए चिकित्सकों को भरा जाएगा और जो 20% बच गया वो ऐसे चिकित्सक से भरा जाएगा जिन्होंने राज्य के बाहर के मान्यता प्राप्त संस्थानों से स्नातकोत्तर डिग्री यानी रेजिडेंसी स्कीम प्राप्त किया है। बात किया जाए टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की, तो टोटल जो है 825 सीटों की बहाली जो है यहाँ पे निकाली गई है। आयु के बारे में बात किया जाए तो मिनिमम आपका 18 साल और मैक्सिमम 37 साल for general category. OBC, SC, ST को 3 और 5 साल की छूट जो है यहाँ पे दी जाएगी, जो कि एज पर गवर्नमेंट का जो रूल है रिजर्वेशन का, उसके अनुसार यहाँ पे दिया जाएगा। टेन्योर पद की नियुक्ति हेतु तो निर्धारित शर्तें, कई सारी शर्तें दी गई हैं, जिसमें 3 MBBS विद्यालय परीक्षा में प्राप्तांक कुल योग, पर मतलब अलग अलग यहाँ पे जो है चीज़ें जो है दी जाएगी, मार्क्स बेसिस पे स्कीम यहाँ पे जो है अलग अलग नंबर जो है आपको मिलेंगे, है ना। उसके बाद यहाँ पे इंटरव्यू का जो शुल्क है यानी काउंसलिंग शुल्क जो है ये आपका बाईस हज़ार पचास रुपया जो है आपका यहाँ पे लगेगा। यानी आप ये मानकर चलो कि ये जो बहाली है पूरा का पूरा नंबर बेसिस पे है, है ना। ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए online portal of senior resident और ट्यूटर अंडर हेल्थ डिपार्टमेंट का लिंक मिलेगा, उस पर apply for senior resident tutor पे क्लिक करके आपको जो है आगे की प्रोसेस करना है। अप्लाई करने के लिए रजिस्ट्रेशन करना सबसे पहले ज़रूरी है। रजिस्ट्रेशन के टाइम में आपको एक मोबाइल नंबर और एक ईमेल आईडी मांगेगा। वो वैसा मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी डालिएगा जो आपके पास चालू हो और लंबे टाइम तक वो आपके पास रहे। उस पर वेरिफिकेशन कोड जाएंगे, उस वेरिफिकेशन कोड को डालकर अपने आप को वेरीफाई करने के बाद साइन इन करना है अपने अकाउंट को, और उसके बाद आपको पर्सनल इन्फॉर्मेशन डालने हैं, then photo and signature upload करना है, एजुकेशनल इन्फॉर्मेशन डालने हैं और सारी डिटेल्स डालने के बाद आपको अपना एप्लीकेशन Form को चेक करना है कि जो आपने एप्लीकेशन Form भरा है क्या वो एप्लीकेशन Form सही से भरा गया है या फिर नहीं भरा गया। अगर सही से भरा गया है देन आप पेमेंट के लिए प्रोसीड करिए। पेमेंट आप ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं। कोशिश कीजिएगा ऑनलाइन पेमेंट करने की, वो ज़्यादा सेफ रहता है। अगर इन फ्यूचर पैसा रिफ़ंड होने की बात आती है तो रिफ़ंड भी किया जाएगा अगर आप ऑनलाइन पेमेंट करते हो तब। अगला स्टेप जो लास्ट स्टेप है वो हार्ड कॉपी आपको जो है डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद इसे कहीं पे भी भेजने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे आपका जो है जो एप्लीकेशन Form है वो 23 मार्च से स्टार्ट होगा, 6 अप्रैल तक आप भर पाओगे। एप्लीकेशन Form भरने में किसी तरीके की अगर त्रुटियां आ जाती है तो उसको 7 अप्रैल तक चेंज कर सकते हो, एडिट कर सकते हो। उसके बाद डेट फॉर पब्लिशिंग और uploading provisional merit list, objection receipt, document verification और merit list, final merit list, ये तमाम चीज़ें आने वाले टाइम में आपको जो है पता चलेगा, जिसमें मैं आपको बताऊंगा तब किस Post के लिए कितना सीट है वो तमाम जानकारी आपको यहाँ पे जो है देखने को मिल जाएगा। जिसमें बात किया जाए एनाटॉमी का इकहत्तर, माइक्रोबायोलॉजी का सतहत्तर, फिजियोलॉजी का जो है सत्तर, रेडियोथेरेपी का जो है इकहत्तर, निश्चेतना का जो है 127, बायो केमिस्ट्री का 68, नाक कान एवं गला विभाग 58, एफएमटी के लिए जो है एफएमटी के लिए 77, उसके बाद पीएमआर के लिए जो है आपका 64, चर्म एंड रत्ती योग 69, टीबी एंड चेस्ट 73। ये टोटल अगर जोड़ेंगे तो आपका जो है 825 सीटें यहाँ पे आएगी, जिस पे बहाली जो है यहाँ पे निकाली गई है BCECE BOARD के द्वारा। तो BCECE BOARD से रिलेटेड जितनी भी जानकारियाँ होती हैं, सारी जानकारियाँ आपको हमारे इसी चैनल MRS Study पे आपको जो है मिलता है। तो इसी तरीके का तमाम जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपको इसी तरीके के वीडियोस टाइम टू टाइम हमेशा अपडेट किया जा सके। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लीजिए। वीडियो में कुछ डाउट्स रहा हो comment करके बताइए, और आपको हमारी द्वारा दी गई इन्फॉर्मेशन कैसा लगा वो भी comment करके बताइए, और चैनल को सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करें। Thank you.